सीएम अर्विन केजरिवाल दिल्ली में प्रशाशनिक सेवाउपनी अंत्रंट से जुटे मोधी सरकार के अध्यदेश के खिलाब समर्थन जुटाने देश भर के विपक्षी नेताओं से मिल रहे हैं केजरिवाल ने एक ट्वीट में बताया कि एक जुन कोवेत अमिलनाडू सीएम स्टालिन एसे से मिलने चिन्नाई पहुचे इसके बाद दो जुन को जारखंट सीएम हिमंत सोरेन से राची में मिलेंगे सुप्रीम कोट ने 11 मई को आदेश दिया था कि दिल्ली में अपसरों की ट्रांस्वर पोस्टिंग के अधिकार दिल्ली सरकार के पास रहेंगे लेकिन केंदर सरकार ने एक अधियादेश लाकर ये अधिकार उपरा जिपाल को दे दिये थे सीम के जरिवाल इसके विरोध में ही विपक्षी दलो का समर्थन हासिल करने देश भर में गैर बीजपी राज्यो का दौरा कर रहे हैं अधियादेश का विरोध करने के दोरान के इजरिवाल 27 मई को हुए नीती आयोकी गवर्निंग काउंसलिंग की आजवी बैठक में भी नहीं गए बलकि इसके पहले उन्हें PM मोदी के नाम पर एक चिठी लिखी जिसमें कहा कि पिछले कुछ सालों में गैर भाजपा सरकारों को गिराया जा रहा है ये काम नहीं करने दिया जा रहा है हमारे देश का विजन नहीं है आठ साल बाद दिल्ली वालों ने लड़ाई जीती सिर्फ आठ दिन में अपने अध्यदेश लाकर सुप्रीम कोट का अधेश पलट दिया आज अगर दिल्ली सरकार का कोई अधिकार काम ना करे तो लोगों द्वारा चुनी गई दिल्ली सरकार उन पर कोई कारेवाही नहीं कर सकती उन्होंने कहा कि जब खुले आम सम्विधान का मजाग बनाया जा रहा हो तो मीटिंग में शामिल होने का कोई मतलब नहीं है आप 11 जून को राम लीला मैदान में शक्ती प्रदर्शन करेगी केंदर के अध्यादेश के खिलाफ आम आदमी पार्टी 11 जून को दिल्ली के राम लीला मैदान में महारेली कर शक्ती प्रदर्शन करेगी इपार्टी सूत्रों के अनुसार महारेली में विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने की तयारी है, गोपाल राय ने बताया कि जिस तरह से केंदर सरकार ने समिधान का मजाग बना दिया है, यह महारेली उसके ही खिलाप है।